ओर्यार जंप लंच में बना था इनर, एक बिर्यानी जो मैंने बनाया था और मुझे खुद्धे बहुत उज्यादा प्राउड हो रहा था ब consumer बहुत उज्यादा डेरी त्टी और बहुत उज्यादा डिली से बना था आप भी देखिए देखके पता चली रहा होगा तो हमने लंज में में इंजॉय कि अपना एक बिर्यानी उसके बाद हम लोग निकले शाम को मार्केट में क्योंकि मुझे एक पर्स चाहिए था तो मैंने वहाँ से एक पर्स पर्चेस किया और बस और कुछ भी नहीं आप भी देखिए आगे इसमें आपको देखने को ज़रूर मिलेगा मैंने ये ब्लेक कलर का पर्स लिया जो कि मुझे प्रस में भी हैंड पर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है और अच्छा लगता भी है तो मैंने ये पर्स लिया और यहां पर बहुत ही सस्तर था सौ रूपे में मुझे मिल गया ये पर्स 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 कैसे आप सब वेलकम बैक आपी लाइव ब्लॉग मेरे नए ब्लॉग में आप सब कस्वागत देने होब करते हैं आप सब ठीक होंगे और मैं भी बहुत ही जादा अच्छी हूं और नेक्स मॉर्णिंग हो चुकी है और अभी साड़ा काम निता लिया है मैंने बस अभी नास्ता बनाना है तो चलिए सबसे पहले फटा पट नास्ता बनाते हैं उसके बाद मैं बताती हूं आगे का प्रोग्राम क्या है कैसा है मैंने जैसे आपको बोला था पिछले ब्लॉग में अगर आपने देखा होगा तो पता होगा कि मैंने बताया था कि एक सब्राइज है किछनी राथ बनाया था था मालू और राइस तो अलू एक्षना था तो मैंने फ्रीज में रखा था तो मैं आई कीचन में देखा है क्या मैं बनाऊ सब्ची कुछ वरा था नहीं तो बस इसलिए मैंने वह आलू ही लिया और आलू जब मने मसल के देखा तो आलू की हमें भी बनाते हैं पराथा और यह पराथा और भी ज्यादा कॉर्ण ज्यादा रहा था खुड़ाख आलू तो और काफी डिली सेनदा और मेरा जुगार्ट कौश दो था वो काम कर गाया हमें सब नहीं होता है तो आप भी कभी अपना जुगार्ट लगाई झाल झाल मैं वापस आ गई हूँ नास्ता बना के नहीं है मैंने नास्ता कड़ भी लिया है क्योंकि बहुत जादा गर्मी हो गया था पसीने से भीग चुकिए तो मैंने तुरण सूट नहीं किया मैंने नास्ता बगरा से फिनिस कर लिया है और बहुत ही जादा यम बनाता मतलब आलू पैस का पराठा तो बस मैं अभी आपसे इसलिए मिलने आई हूँ क्योंकि मुझे आपको ये अपडेट देना था कि बहुत सारे लोगों को पता ही होगा कि दुर्गापुजा मतलब क्अ कॉलकाता का दुर्गापुजा के पीटना लावी हमां से यांव सब कोई पाता है और मैं सुबू से वहाँ रही हूँ वहाँ का पूजा घूमी हूँ तो मने ज्ञादा तर्शा आती हूँ कि मैं वहां पे ही दूरगा पूजा एंजॉय करूँ पर ठरबर तो नहीं जा पाती हूँ बठाँ इस बार जा रही हूँ पिछले बार में नहीं गई थी बत इस बार जा रही हूँ और थोरा पहले जा रही हूँ क्योंकि मेरा बड़े भी इस मतलब मेरा जनम दिन मी 30 सितंबर को है और दुर्गा पूजा भी पहले से श्टार्ट हो चुका रहेगा तो मैंने सुचाए कि जब जाना ही है दुर्गा पूजा घूमने तो क्यों आतरा पहले ही चला जाए तो इसलिए मैं गई थी पिछले ब्लॉग में आपने दिशा हुआ कि मैंने बैग भी एक खरदा था जिसके मुझे ज़र्दा थी पैकिंग वगरा के लिए तो बहुत ज़द उसका वी ब्लॉग आने वाला है क्योंकि मैं बहुत ही जल्दी जाने वाली हूं बहुत नज़दी का चुका है टाइम जाने का बट मैंने पहले नहीं बताया मैंने सुझा कि मैं जब जाने वाला दिन नज़दी का आएगा तब मैं आप लोगों को पताऊंगी तो आप लोग समझ सकते हैं कि जाने वाला दिन नज़दी का चुका है और मैं बहुत ही जादा चुपी है और मैं बहुत ठक गई हूआ और भूब भी लगिये तो मर भूस्से पहले जाती हूँ झासी नंज बनाने चलते हूए में पर में आई हूं मुझे कुछ चीज़े लेनी हैं इसके लिए तो चलिए चलते हैं बाहर देखते हैं कि क्या चीजे लेते हैं बने इस ब्लॉग में मैं थोड़ा लोग फिल कर रही क्योंकि मुझे थोड़ा सा फीवर लग रहा है इसलिए मैं बहुत जादा एक्साइटर वाला मून नहीं दिखा पा रही है वट कोई निकाम तो करना है तर फि मैंने मूमOoh थोड़ा आज मैंने बहुत खाया ही हैं इस ब्लॉग में हमुझे खाते हुए सिट देख रहे होंगे क्यों मूझे सच्में बहुत भूफ लग रहे थी तो मैंने मोमथ यहां पे खाया और उसके बाद मैं निकल ली वहां से मेडिकल शॉप वहां से मैं मेडिकल सॉप्ष दवा ली कि तो मुझे फीवर लग रहा आता है और बस इसके बाद में लिए इस ब्लॉकर में प्रेएंड करती है तो इसमें पहुत ज़्यादा आपके बीजिए